हमारे पास 75 साल का अनुभव है हमने 25 साल में कई सारी सिध्या भी प्राप्त की है हमने 25 साल के अनुभव में नए सपने भी संजोये हैं नए संकल्प भी लिए लेकिन अमिरित कान के लिए हमारे मानव समसाधन का आप्टिमम आउटकम कैसे हो हमारी प्राकृतिक संप्था का आप्टिमम आउटकम कैसे हो इस लक्ष को लेकर के हमें चलना है और तब मैं पिछले कुछ कि वीच सालों से अनुभव से कहसा चांगता है आपने डेखा होगा आज अदालत के अंदर देखिये हमारी वकिल के छेत्र में काम करने वाले हमारी नाणीशक्ति कि किस ताकत के साथ नजर आ रही है आप ग्रामिन्ट शेत्र में जनप्रतिशी दिव के रूप में देखे हैं हमारी नारी शक्ति इस मिल्जाद से समर्पित भाव से अपनी गाउं की समस्याव को सुल्धाने में लगी हुई है आज ग्यान का ख्षेत्र देख लीजिए भी ग्यान का ख्षेत्र देख लीजिए हमारे देश की नारी शक्ति सिरमोर नजन आ रही है आज हम पुलीस में देखे हमारी नारी शक्ति लोगों की सुरक्षा की जिम्मेवारी उठा रही है हम जीवन के हर खेत्र में देखे खेल कुल का मैदान देखे या युद्द की भूमी देखे भारत की नारी शक्ति एक नए सामर्त का नए विस्वात के साथ आगे आ रही है मैं इसको भारत की 75 साल की जो यात्रा में जो योगदान है उसमें अब कई गुना योगदान आने वाले पती साल में मैं मेरी नारी शक्ति का देख रहा हूं मेरी माताओं बेहनों का मेरी बेटियों का देख रहा हूं और इसलिए यह सारे हिसाब किताब से उपर है सारे आपके परामिटर से अतिरिक्त है हम इस पर जितना ध्यान देंगे हम जितने जादा आउसर हमारी बेटियों को देंगे जितने सुविधाएं हमारी बेटियों के लिए केंदरित करेंगे आप देखना वो हमें बहुत कुछ लोटा करके देगी वो तुचाए पर ले जाएगी इस अमरित काल में जो सपने पूरे करने में जो महनत लगने वाली है अगर हमारी नारी शक्ति की महनत जुड़ जाएगी जापक रुप से जुड़ जाएगी तो हमारी महनत कम होगी जाएगी